आइए Savri जी, अच्छा हुआ आपने याद दिला दिया, मैं तो काम काज के चक्कर में भूल ही गई थी। साड़ियां तो वैसे कल ही आ गई थी दुकान से।
कोई बात नहीं, हो जाता है, काम काम में ऐसा होता है।
अब बताइए आपकी साड़ी कौन सी है, मैं गाड़ी में रखवा देती हूँ।
अरे आप इतनी परेशान क्यों हो रही हैं? आप आराम से जाके अपने मेहमानों को विदा कीजिए, मैं साड़ियां ले जाऊंगी।
पक्का?
हाँ हाँ पक्का, जाइए।
शुक्रिया।
ये अर्पिता की साड़ी कौन सी है?
अवनी चलें?
माँ मैं बस हाथ धो के आऊँ?
एक्सक्यूज मी मैम, इसका नल खराब है तो प्लीज आप वहां जाके हाथ धो लीजिए।
वहाँ?
जी सामने।
Hi, I am Raj and I really love you. क्या कर रहा है राज? इसे सीधे बोलेगा उसे बुरा लग जाएगा। हाय राज, हम पहली बार मंदिर में मिले थे। मैं मंदिर की याद दिला रहा है उसे। Hi, I am Raj and you are very beautiful and क्या कर रहा है राज? आराम से, take a deep breath. Hi, मेरा नाम राज है और आपका?
दिलीप।
तू ये क्या कर रहा है? अच्छा सुन, तू जा, बाद में आना।
सर मैडम ने अभी आपको बुलाया है।
क्यों?
कोई जरूरी काम है।
अच्छा सुन, जब तक मैं वापस ना आऊं इस लड़की को रुका के रखना। अगर वो चली गई तेरी नौकरी चली गई, समझ गया?
ठीक है सर। हाँ मैडम, आपके 5 मिनट चाहिए, खाने के बारे में आपका फीडबैक जानना है।
एक्चुअली मैं थोड़ा जल्दी में हूँ तो।
प्लीज मैम, बस 5 मिनट लगेंगे। आपको 10 में से मार्क्स देना है। तो स्टार्टर्स से शुरुआत करते हैं। आप स्टार्टर्स को कितने मार्क्स देंगे?
9।
अब डेजर्ट्स के बारे में आप कितने मार्क्स देंगे डेजर्ट्स को?
वो तो मैंने खाया ही नहीं।
क्या बात कर रहे हैं, वो तो हमारी स्पेशलिटी है। सुरेश, मैडम के लिए डेजर्ट लेके आना।
Ma'am, आपने मुझे बुलाया?
हाँ बेटा, मैंने ये बताने के लिए बुलाया है कि आप लोगों का अरेंजमेंट बहुत ही अच्छा है, खाना भी सबको बहुत पसंद आया। मेरे कुछ मेहमान हैं जो आपके जीजू के कैटरिंग का नंबर चाहते हैं, अगर कुछ कार्ड्स मिल जाते तो बहुत अच्छा होता।
यस मैम, कार्ड्स है हमारा card.
मारे को नहीं चाहिए तारा ये कार्ड। और आप लोग भी कार्ड खोल के सुन लो, इन लोगों को काम देना तो सोच समझ कर देना, घणो गरम दिमाग है इन लोगों के।
सहिता जी, कैसी बातें कर रहे हैं आप? ये तो बहुत ही भले लोग हैं, सबके साथ कितना तमीज से पेश आ रहे हैं।
Thank you ma'am, thank you for compliments and support.
अरे ये छोरो, इतनी जल्दी क्या है तेरे जाने की? 2 मिनट बात नहीं कर सके हमारे से?
देखिए मैम प्लीज, सारा सामान पैक करवाना है, बहुत काम है। आपके लिए कुछ लाऊं मैं?
ना, मारे को नहीं खाना है, और तारा खाना खा के मैं अपने मुंह का स्वाद नहीं बिगाड़ना चाहती। और मिसेस अग्रवाल, इनका जो भी बिल है ना क्लियर कर दो, वरना ये लोग तो मारपीट शुरू कर देते हैं। हाँ, केटरिंग इनका पेशा है और गुंडागर्दी इनका शौक।
मैम प्लीज, यहाँ इतनी खुशी का माहौल है, अब ऐसी बातें क्यों कर रही है? अगर आपको मुझसे या मेरे स्टाफ से कोई भी प्रॉब्लम है तो उसके लिए मैं माफी मांगता हूँ। I am sorry for that.
लीजिए ma'am.
Oh wow, so cute, how creative. <laughs> 10 on 10।
पर मैम आपने खाया ही नहीं, पहले खा के तो देखिए।
ऐसे आंखें फाड़ फाड़ के के देखे हमारे को? थारे को क्या लगा कि तू कुछ भी करेगा, सॉरी बोलेगा और चला जाएगा? थारे जैसे छोटे लोग ऐसे ही होए हैं ना, तो तुम्हारे पास कोई स्टैंडर्ड होए ना कोई मैनर्स होए, बस पैसा कमाना जानो हो तुम लोग। पैसे तो तन्ने कभी देखे नहीं होंगे।
देखिए मैम, आप पैसों की बात, मैम प्लीज, मैं आपसे फिर रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि ऐसे माहौल पे तमाशा मत खड़ा कीजिए। रहा सवाल मेरे फाइनेंशियल स्टेटस और स्टैंडर्ड का, तो उसके बारे में आपको बताने की मैं जरूरत नहीं समझता। अगर आपको हमारे काम से कोई भी शिकायत हो तो आप प्लीज जीजू के ऑफिस जाके उनसे बात कीजिए। Thank you.
अपनी जीजू के ऑफिस बुलाएगा मारे को तू? अरे तारे जीजू की ऑफिस आए मारी जूती। अरे ये और इसके जीजू एक नंबर के लुच्चे हैं, लोगों को लूटना और शरीफों को परेशान करना आवे इन लोगों को। और क्या?
Enough, Mrs. Sahita. Enough, enough.
मैं आपका लिहाज कर रहा हूं, इसका यह मतलब नहीं कि आप जो जी मैं की बोलेगी और मैं सुनता जाऊंगा। आपने मुझे बुरा भला कहा, मेरे काम पे उंगली उठाई, मैं चुप रहा, लेकिन अब आप मेरी फैमिली पे उंगली उठा रही है, मैं चुप नहीं बैठूंगा। आपको मेरे परिवार पे कमेंट करने का कोई हक नहीं बनता, क्योंकि आप उन्हें अच्छे से जानती नहीं। और दूसरी बात, जिस झगड़े के बारे में आप बात कर रही है उसके बारे में आपको कुछ नहीं पता। उस दिन आपके पति मिस्टर सहिता गुंडे लेकर आए थे। ये सही कि मैंने उन पे हाथ उठाया और इस बात का मुझे जरा भी अफसोस नहीं, क्योंकि अगर कोई भी आदमी शराब पीकर मेरे जीजू का कॉलर पकड़ेगा, उन्हें गालियां देगा, तो मैं चुप नहीं बैठूंगा। और आपकी एक और गलतफहमी भी दूर कर देता हूं मैं, हमने आपके पति को कोई रिश्वत ऑफर नहीं की थी, उल्टा उन्होंने 10 महीनों से हमारा पेमेंट क्लियर नहीं किया है और इसके लिए वो हमसे रिश्वत मांग रहे थे। इसलिए आइंदा किसी और पे इल्जाम लगाने से पहले अपने खुद की घर की रामायण ठीक से पढ़ लीजिए। दूसरों के काम पे उंगली उठाने से पहले अपने पति से पूछ लीजिए उनका असली काम क्या है।
ये लड़का जहां भी दिखता है कोई ना कोई प्रॉब्लम ही क्रिएट कर रहा होता है।
ये मिसेस सहिता को भी इसी फंक्शन में आना था, सारा मूड खराब कर दिया। क्या करना चाहता था और क्या हो गया। I just hope उसने ये सब ना देखा हो, वरना क्या सोचेगी मेरे बारे में।
अपने बड़ों से कोई ऐसे बात कैसे कर सकता है? इस लड़के के बारे में मैं जो सोचती थी वो एकदम सही है। ये लड़का एक नंबर का गुंडा है, गुंडा। माँ, कितना बदतमीज लड़का था ये। कोई बड़ों से इस तरीके से बात करता है क्या?
समधन जी, माफी चाहती हूँ, ऐसे शुभ मौके पर यह सब झगड़ा बहुत बुरा लग रहा है मुझे।
अरे नहीं, आप क्यों बुरा मान रही हैं? जो कुछ भी हो उसमें आपकी क्या गलती है? मैं तो खुश हूँ कि गोविंद जी की कृपा से सारे रस्म बिना विघ्न के पूरे हो गए हैं। जो कुछ भी हो उसे भूल जाइए। आप तो बस कल की तैयारियां कीजिए। मैं कल ही पंडित जी को बुलाकर शादी का मुहूर्त निकलवाऊंगी और जैसे ही मुहूर्त निकलेगा आपको फोन करूंगी।
कल तो अभी बहुत कुछ निकलने वाला है।
कुछ कहा Savri?
नहीं भाभी, भाभी चलिए ना, बहुत थकावट हो गई है।
बस बस बस, खुश रहो।
बस एक चांस मिल जाए उससे बात करने का। भगवान जी प्लीज प्लीज एक चांस दिला दो। आज फिर बात नहीं हो पाई, बट नो प्रॉब्लम। आज इतना तो पता चल गया कि तुम्हारी शादी नहीं हो रही, वही काफी है। ये देखिए जीजू, ये दूध का बिल, ये पनीर का बिल।
ओए बिल को मार गोली, मैं दिल की बात कर रहा हूं तो बिल घुसा रहा है बीच में। ओए जरूरत क्या थी सरिता की बीवी से पंगा लेने की? ओए ध्यान वो दाल बाटी वाली पे करना था ना।
कोशिश की थी जीजू, पर रख नहीं पाया।
ओए क्यों नहीं रख पाया?
क्योंकि वो मिस सहिता आपके बारे में उल्टा सीधा बोल रही थी। मैं आपके बारे में और हमारी फैमिली के बारे में कोई भी गलत बात बर्दाश्त नहीं कर सकता।
ओए मेरे शेर, उस कुड़ी ने भी इस फैमिली का हिस्सा बनना है ना।
हाँ, पर अभी बनी नहीं है वो। मेरे लिए आप और जीजी सबसे पहले हो, बाकी सब बाद में।
ओए मेरे शेर, ओए तू हीरा हीरा। और Raj वो कहते हैं ना, हाँ, every dark cloud has a silver line. और इस सबसे ये फायदा हुआ, उस कुड़ी ने देख लिया होगा कि तू अपनी फैमिली से कितना प्यार करता है और तेरे दिल में अपने घर वालों के लिए कितनी इज्जत है। ओए इंप्रेस तो हो गई होगी यार।
काश।
Raj चल आजा, खाना तैयार है।
बहुत जोर की भूख लगी है, आजा आजा आजा। देखो सही क्या बना है।
वाह, छोले भटूरे।
हाँ, मैंने सोचा कि आज मेरे भाई ने सारा दिन इतनी मेहनत की है, अरे हमारे लिए झगड़ कर आए तो क्यों ना आज उसकी पसंद का खाना मंगवाया जाए, क्यों?
रहने दीजिए जीजी, छोले भटूरे आपको ही बहुत पसंद है, इसलिए आपने मंगवाया है।
और तेरे नाम में बिल फाड़ रही है।
ओ हेलो, ऐसी कोई बात नहीं है, ये सब मैंने स्पेशली Raj के लिए ही मंगवाया है, क्योंकि मुझे तो वैसे भी आज सारा दिन कुछ नहीं खाना।
क्यों? आज क्या व्रत है?
हाँ, आज मेरा उपवास है।
किस लिए?
अरे वो मेरी फ्रेंड है ना स्वीटी, उसके पड़ोस में एक पंडित जी रहते हैं, तो उन्होंने मुझसे कहा है कि अगर मैं लगातार 21 दिन तक उपवास रखूंगी ना
तो बंदा मर ही जाएगा।
अरे मरूंगी नहीं, मेरी गोद भर जाएगी।
ओए मेरी सोनियो, ओए टाइम आने दे, वाहेगुरु तुझे भी एक लड्डू गोपाल दे देंगे, उसके लिए टोटके करने की जरूरत नहीं है।
कर लेने दीजिए ना, कितने साल तो हो गए। अरे मेरा भी दिल करता है कि मुझे कोई माँ कहकर पुकारे।
कौन कहता है आप माँ नहीं हो? हाँ? ऐसा कौन सा काम है जो एक माँ करती है और आप नहीं? बताओ मुझे। एक बच्चे की तरह मेरा ख्याल रखती हो, लाड करती हो, मुझे सुबह उठाती हो, मेरा ब्रेकफास्ट, मेरे कपड़े सब रेडी रखती हो, डांटती हो फिर मनाती हो। मुझे जरा भी बुखार हो जाए तो अपना बीपी हाई कर देती हो, फिर भी कहती हो आप माँ नहीं हो।
ओए करेक्ट, वाहेगुरु भी यही चाहते हैं कि हम पहले अपने इस बड़े बच्चे का ख्याल रखें, फिर वो हमें एक छोटा बच्चा देंगे जिसका नाम हम जसविंदर रखेंगे।
लेकिन ये तो लड़कों का नाम है ना, मुझको लड़की चाहिए।
ओए ये नाम किसी में भी चलेगा, लड़का हो या लड़की। सन ऑफ सरदार हुआ तो भी जसविंदर, आज डॉटर ऑफ सरदार हुई तो भी जसविंदर, है ना कमाल का नाम। <laughs>
जी जी
ले खा ओए खा। और आजा मेरा नंबर।
ऑफ कोर्स जीजू।
ओ तेरी। ओए कोई गल नहीं यार, कोई गल।
लीजिए ना पंडित जी।
जीते रहो बेटा, बिल्कुल अपनी माँ की तरह सत्कार करती है तू।
अच्छा पंडित जी, अब ये बताइए कि मुहूर्त कब का निकलने वाला है?
बेटा ये तो ग्रह नक्षत्र ही बता सकता है।
वैसे रबड़ी और जलेबी भी बता सकती है। अगर आप जल्दी का मुहूर्त निकालेंगे तो रबड़ी तो है ही किचन में और जलेबी भी है।
<laughs> यहाँ भी सौदेबाजी है? पूरी मारवाड़ी पोती है हमारी। अरे इतने उतावले तो अर्पिता और अक्षत भी नहीं हो रहे होंगे जितना तू हो रही है। हाँ।
बाबूजी लड्डू नहीं, आपने सुबह खाया है ना?
मैं कहाँ खा रहा था, मैं तो ये अवनी को दे रहा था। अवनी ले बेटा खा ले, खा ले।
नहीं बाबूजी, आज नहीं।
नहीं? अरे क्या उपास है?
नहीं, अक्षत भैया की शादी आ रही है ना, स्लिम होना है, इसलिए थोड़ी डाइटिंग कर रही हूँ।
चलिए अब इससे नहीं खाना तो मैं ही खा लेता हूँ।
ले अपनी खा ले, डाइटिंग कल करना, वरना बाबूजी को बहाना मिल जाएगा लड्डू खाने का।
खैर पंडित जी अब जो भी है, अब क्या मुहूर्त निकल रहा है?
बस मैं वही देख रहा हूँ।
मैं देखती हूँ।
Hello
Avni, भाभी से बात करवाना।
बुआ सा, माँ पंडित जी को चाय दे रही है, शादी का मुहूर्त निकलवा रही है।
अच्छा सुन, तू भाभी को फिर से याद दिलवा देना कि मैं अपनी साड़ियां ना वहीं भूल आई हूँ गलती से। भाभी से कहकर जल्दी से भिजवा देना। वो क्या है ना कि मैं जरा मार्केट जा रही थी तो सोचा टेलर को मैचिंग ब्लाउज देती जाऊं। थोड़ा अर्जेंट है, समझ रही है ना?
ठीक है, मैं कह दूंगी।
याद से बोल देना।
Okay bye. माँ, बुआ सा का फोन आया था।
अरे हाँ, कामकाज में मैं भूल ही गई। सुन अवनी, एक काम कर, मेरे कमरे में ना सारी साड़ियां पड़ी हैं, बुआ की साड़ी अलग रख दे और नंदो के हाथ भिजवा दे।
ठीक है। माँ और बुआ की साड़ी अलग अलग रख देती हूँ। ये माँ की, बुआ की। अरे ये तो अर्पिता भाभी की साड़ी है, यहाँ कैसे आई? लगता है गलती से आ गई होगी। माँ से कह के इसे वापस भिजवा देंगे। हार्ट शेप का कार्ड ये यहाँ क्या कर रहा है? वो भी अर्पिता भाभी की साड़ी में।
ये तेरे हाथ में क्या अवनी? क्या है ये?
मुझे नहीं पता।
तेरे हाथ में और तो कह रही है तुझे नहीं पता,
नहीं, ये मेरा नहीं है,
तो फिर तेरे पास कैसे आया?
वो तो ये साड़ी के पैकेट में था।
ये साड़ी तो अर्पिता की है ना?
हाँ, लगता है गलती से आ गई होगी।
तू जा अवनी, मैंने कहा तू जा। तो क्या हुआ अगर हम मिल नहीं सके? तो क्या हुआ अगर तुम मेरे पास नहीं हो? तुम्हारा प्यार हमेशा मेरे साथ रहेगा। जो वक्त हमने साथ बिताया है वो मैं कभी नहीं भूलूंगा। Arpita, I love you. I will always miss you Arpita.
ये क्या बिल है?
क्यों, कोई गड़बड़ है?
ऑफ कोर्स, इतने पैसे की बात नहीं हुई थी।
क्या हुआ बेटा, ज्यादा का बिल बना दिया है क्या?
नहीं माँ, बहुत कम चार्ज किया है इन्होंने, इतना बड़ा डिस्काउंट दिया है इन्होंने हमें।
वो एक्चुअली क्या है ना, आपको हमारे वजह से फंक्शन में प्रॉब्लम्स हुई थी, तो इसलिए I mean वो।
अरे नहीं बेटा, हमें डिस्काउंट बिल्कुल नहीं चाहिए। और वैसे भी गलती आपकी नहीं थी, वो तो सहिता जी जहां जाती हंगामा खड़ा कर देती हैं। आपने तो उल्टा कंट्रोल किया था, आपकी जगह कोई और होता ना तो पता नहीं क्या होता उस दिन। खैर मैं चेक लेकर आती हूँ।
तुम्हारी आवाज कुछ जानी पहचानी लगती है, कहीं तो सुनी है मैंने।
हलवा अगर पेंडे में लग रहा है मतलब या तो आंच तेज है या तो कढ़ाई का तला पतला है।
ओह my God, वो तुम थे। उस दिन तुमसे मिल नहीं पाई, लेकिन thank you so much, तुमने मेरा हलवा जलने से बचा लिया।
आवाज पहचान गई लेकिन बात भूल गई आप।
मैं क्या बोली?
यही कि दोस्तों को thanks नहीं बोला जाता।
<laughs> मैंने कहीं तुम्हें देखा भी है। तुम वही हो ना Raj Purohit, विवान के कॉन्सर्ट में थे? I must say तुम्हारी आवाज बहुत अच्छी है।
Thanks. वैसे you know what, you are glowing. दुल्हन बन के बहुत सुंदर लगोगी आप।
उसी पल का तो इंतजार है।
Love marriage?
No, arranged marriage.
Okay, लेकिन आपको देख के पता चलता है कि आपको प्यार हो गया है। You are in love. You know, I pray for you कि आपकी आंखों में जो प्यार दिख रहा है वो जिंदगी भर आपके साथ रहे और आप हमेशा ऐसे ही खुश रहो।
वो नेटवर्क तो फुल है, बैटरी भी पूरी है, तो फिर भाभी का फोन क्यों नहीं आया अभी तक? कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं हो गई? कहीं ऐसा तो नहीं कि भाभी ने वो लेटर देखा ही नहीं? सावरा जी, हे मेरे सावरा, कुछ करो ना। अगर भाभी ने वो लेटर नहीं देखा ना तो आपकी सावरी की सारी मेहनत पर पानी फिर जाएगा। हे बंसी बजैया, फोन की घंटी बजा दो ना प्लीज। बज गई घंटी, देखा, अब बजेगा अर्पिता का बैंड और अक्षत नहीं बनेगा उसका हस्बैंड। Thank you मेरे सावरा। सावरा जी, आपको भी पता है और मुझे भी कि वो अर्पिता हमारे अक्षत के लायक है ही नहीं। 100% उसका चक्कर किसी के साथ चल रहा है। आप ही से सीखा है मैंने मेरे सावरा कि टेढ़े इंसान के साथ हमेशा टेढ़ी चाल चलनी चाहिए। इसीलिए मैंने वो झूठा लव लेटर लिखा। आपको तो सब पता है ना? ओहो, यहाँ आपने बातों में लगा लिया और वहां भावना भाभी ने फोन कट कर दिया। Now excuse me please.
हाँ भाभी, फोन किया था, वो मैं जरा किचन में थी। क्या देखा, कहा था ना मैंने। भाभी अभी आप बिल्कुल परेशान मत हो, मैं अभी वहां आ रही हूँ। हाँ भाभी हाँ, हम सब संभाल लेंगे, ठीक है? Bye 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 Arpita.